तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने Samsung A30s में जो उसका Samsung का कीबोर्ड होता है उसके अंदर कैसे आप अपनी फोटो लगा पाएंगे या फिर कैसे उसकी थीम क्रिएट कर पाएंगे। तो आगे वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना होगा अपने मोबाइल के आपको गुड लक ऐप में, जिसके बारे में मैंने अभी कुछ दिन पहले बताया था। अपडेट होने के बाद आपको Samsung A30s में सपोर्ट मिल रहा है। आपको उस ऐप में जाना है। उस ऐप में जाने के बाद आपको जाना होगा यहाँ पर फैमिली वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप फैमिली वाले ऑप्शन पे जाएंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सबसे ऊपर थीम पार्क आपको दिख रहा होगा। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे वो आपको डाउनलोडिंग पे ले जाएगा या फिर डायरेक्टली अगर आपने डाउनलोड कर रखा हो तो ओपन हो जाएगा। तो ये मेरे पास इंस्टॉल्ड है, अगर आपने पास इंस्टॉल नहीं होगा तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे वो आपको गैलेक्सी स्टोर पर ले जाएगा और आपको डाउनलोड करने के लिए बोल देगा। तो आपको इसको डाउनलोड या इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे ये नॉर्मल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप बहुत सारी थीम्स क्रिएट कर सकते हैं या फिर बोल सकते हैं थीम क्रिएट कर सकते हैं कीबोर्ड के लिए, पैनल के लिए, नोटिफिकेशन पैनल के लिए, वॉल्यूम पैनल के लिए और नॉर्मल थीम के लिए। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कीबोर्ड की थीम बनाने के लिए, वो भी आपको Samsung A30s के लिए। तो आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर प्री डिफाइंड आपको इतने सारे कलर दिख रहे होंगे जो कि बैकग्राउंड कलर से रिलेटेड है। तो आप यहाँ चाहें तो कलर भी चेंज कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर ब्लू कलर ले लिया। जैसे ही मैं यहाँ पर ब्लू कलर लूँगा तो आप देखेंगे कलर चेंज हो गया है। अगर आप चाहते हैं कि जो वाइट है वाइट भी हट जाए तो आप यहाँ पर ब्लैक कर देंगे तो पूरा ब्लैक भी हो जाएगा। तो आप अपने हिसाब से ये कलर को चेंज कर सकते हैं। ये कलर वो रहेगा जो भी आपको क्लिक करेंगे उसके हिसाब से ये कलर आपको दिख रहा होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटो लगानी है। तो, तो यहाँ पर आपको जैसे इस पर क्लिक करेंगे वो आपको ले जाएगा आपकी गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपको अपनी एल्बम पे जाना है, जहाँ भी आपकी कोई फ़ोटो होगी आपको उसको क्लिक करना है और उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे वहाँ पर वो सेट होने पे आ जाएगा और आपके बैकग्राउंड में सेट हो जाएगी। लाइक मैंने यहाँ पर ये क्लिक कर ली और मैंने अपनी कोई सी भी फ़ोटो को यहाँ पर चूज़ कर लिया। जैसे ही चूज़ करूँगा आप देखेंगे यहाँ पर बैकग्राउंड में आ चुका है, वो फ़ोटो आपकी बैकग्राउंड में आ गई। अगर आपको अच्छी नहीं लग रही आप यहाँ पर क्रॉस करेंगे, दोबारा यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोबारा पे पहुँच जाएंगे और अपनी कोई दूसरी फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप अपनी दूसरी फ़ोटो भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कोई अपनी दूसरी फ़ोटो लगा लेता हूँ। तो लाइक मैंने अपनी वाली फ़ोटो यहाँ पर सेट कर दी। आप यहाँ पर कितनी भी फ़ोटो आप कितनी बार वहाँ पर चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती। ये मैंने यहाँ पर लगा लिया है और ये यहाँ पर मेरी फ़ोटो दोबारा से चेंज हो गई है। ये हो गया है। उसके बाद यहाँ नीचे देखेंगे आप कीबोर्ड का स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। ये कीबोर्ड का जो स्टाइल आपको दिख रहा है लेआउट, आप यहाँ से कीबोर्ड का लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। आपको दिख रहा होगा ये थोड़ा थोड़ा सा माइनर से चेंज वहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। बहुत सारे कीबोर्ड के स्टाइल दिए गए हैं आपको, जो सा भी आपको स्टाइल अच्छा लगे आपको स्टाइल को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से डन कर देना है। तो नॉर्मल मैंने स्टाइल ये ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर ये जो ब्लैक ये आपको दिख रहा होगा रेड रेड कलर के डॉट डॉट दिए हुए हैं, यहाँ पर भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे कलर या इमेज के लिए बोलेगा। जैसे मैंने यहाँ पर इमेज पे क्लिक करा, एक नॉर्मल सी मैंने यहाँ पर इमेज उठा दी तो यहाँ पर आपको दिख रही है। तो आप यहाँ पर भी इमेज या अपना कलर जो भी सेट करना चाहो लगा सकते हैं।
जब कलर जैसे ही कोई क्लिक हो तो वर्ड पे आपको क्या दिखे, तो ये वाला कलर आपको दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये भी किसी चीज़ के लिए है, कलर के लिए। अब यहाँ पर भी मैं कोई दूसरा कलर लगा देता हूँ तो आप देख रहे होंगे जो भी आइकन्स दिख रहे हैं ऊपर रो में उसका कलर वहाँ पर चेंज हो रहा है। मैं पहले इसको कलर दूसरा कर लूँ तो आपको आपको ईजिली वहाँ पर पता लगे। लाइक मैंने यहाँ पर ये कर लिया है, अब मैं गो करूँगा तो आप देख रहे होंगे जो उसका कलर है उसको ऊपर अलग आ रहा है। ऐसे ही आपको जहाँ जहाँ ये राउंड राउंड दिए आप वहाँ वहाँ कलर सेट कर सकते हैं। जो भी आपको कलर सेट करना हो अपने हिसाब से आप देख लीजिए, जो आपको अच्छा लगे वहाँ से अपना कलर क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फटाफट क्रिएट कर देता हूँ ताकि तो ये जो जो आप ये कलर्स हाईलाइट्स हो रहे हैं सब चीज़ें चेंज हो सकती हैं। ये मैं जल्दी जल्दी में कोई सा भी कलर लगा रहा हूँ, आप अपने हिसाब से उसको तब क्रिएट करेंगे तो और अच्छे से आप उसको क्रिएट कर सकते हैं और अच्छा वहाँ पर आपको मज़ा आने वाला है। तो ये सब चीज़ें मैंने यहाँ पर क्रिएट कर ली, जो कि थोड़ा थोड़ा सा बेस्ट लग रहा है, थोड़ा सा बेकार भी लग रहा है। ये कलर मुझे बेकार लग रहा है भैया, इसको हटा दो यहाँ से। तो ये इसको यहाँ पर लाइट कलर ले लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों ये कलर तो बन गया है। मेन चीज़ मैं आपको बताने वाला था, मेन चीज़ दोस्तों मैंने इसमें आपको बताना था कि आपको फ़ोटो कैसे ऐड करना है, तो आपको अपनी फ़ोटो लगा लेना है। इसके बाद आपको यहाँ अगर आप डार्क मोड भी यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ डार्क पे क्लिक करेंगे तो डार्क का ऑप्शन भी आ जाएगा। यहाँ पर भी आपको ऐसे ही क्रिएट करके अपनी फ़ोटो को या अपनी फ़ोटो को दूसरी यहाँ पर लगाना होगा। नॉर्मल जो भी फ़ोटो को आपको लगाना है उस पर क्लिक कर देना है और ये वहाँ पर वो ऐड हो जाएगी। ये फ़ोटो यहाँ पर ऐड हो गई है। सेम आपको यहाँ से करना क्या है, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके उसको यहाँ से सेव कर देना है। जैसे ही सेव करने को बोलोगे आपसे नाम देने को बोलेगा। यहाँ पर मैंने अपना नाम दे दिया Sunny, आप चाहे कुछ भी नाम दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं रहती इसमें, जो नाम देना चाहे आप दे सकते हैं इसमें। हो गया है अब ये सेव। सेव होने के बाद आपको ये बाहर मिल जाएगी। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना और यहाँ से उसको अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे और ये अप्लाई हो जाएगा, उसके बाद जब भी आप अपना कीबोर्ड खोलेंगे तो आप देखेंगे अभी जो मैंने डिज़ाइन करा था सेम कीबोर्ड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और अगर अब मैं अपने मोबाइल को नाइट मोड पे ले जाता हूँ या बोल सकते हैं डार्क मोड पे ले जाता हूँ तो मेरा कीबोर्ड का कलर वहाँ पर चेंज हो जाएगा। देखेंगे जैसे तो ये डार्क मोड पे आ गया है और अब यहाँ पर भी चेंज हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप दोनों मोड के लिए अलग अलग फ़ोटो को सेट कर सकते हैं और भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.